कल आज़ादी की लड़ाई में अपने क्रांतिकारी आंदोलन के माध्यम से सक्रिय योगदान देने वाले शहीद आजम भगत सिंह, राजगुरु सुखदेव का बलिदान दिवस है। उनके बलिदान दिवस के अवसर पर आम आदमी पार्टी जंतर मंतर पर सभा करने जा रही है। इस सभा के माध्यम से देश के सामने जिन स्वतंत्रता सेनानियों के लंबे संघर्ष के बाद इस देश को संविधान मिला, इस देश को लोकतंत्र मिला, इस देश को संसदीय प्रणाली मिली, इस देश को चुनाव आयोग मिला, इस देश के अंदर स्वतंत्र जांच एजेंसियों की स्थापना हुई, इस देश को न्यायपालिका मिली। लेकिन आज आजादी के 75 साल बाद उन स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों के सपनों पर, उनके कुर्बानियों के दम पर मिले लोकतंत्र पर, संविधान पर खतरा मंडराने लगा है। इस देश के अंदर एक अघोषित तानाशाही को इंपोज किया जा चुका है। देश के अंदर चुनाव आयोग आज स्वतंत्र रूप से निर्णय नहीं ले सकता। कई सारे ऐसे अवसर आए जब माननीय देश के प्रधानमंत्री की रैलियों के अनुरूप चुनाव आयोग अपने चुनाव की तिथियों की घोषणा करता है। परिणाम एक साथ आते हैं हिमाचल प्रदेश और गुजरात के, लेकिन चुनाव की तिथि हिमाचल की पहले घोषित होती है और गुजरात के अंदर प्रधानमंत्री जी की रैलियों को देखते हुए चुनाव की तिथि बाद में घोषित होती है। CBI और ED की जो स्थिति बनी है, आज पिंजरे में कैद पंक्षी की तरह इशारे पर एजेंसियों को नचाया जा रहा है। कर्नाटक के अंदर भारतीय जनता पार्टी का विधायक करोड़ों रुपए के साथ पकड़ा जाता है और छूट जाता है, कोई कार्रवाई नहीं होती है। और विपक्ष के नेताओं के ऊपर फर्जी मुकदमे लगा करके जेल के सीकचों में बंद करने का सिलसिला और षड्यंत्र लगातार जारी है। देश के अंदर न्यायपालिका तक को अपने मुट्ठी में करने के लिए पुरजोर कोशिश की जा रही है, हर तरह से हाथ पैर मारा जा रहा है। संसदीय प्रणाली में विपक्ष अडानी मामले को लेकर के लगातार बजट सत्र से ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी से जांच कराने की मांग कर रहा है, सत्ता के कान पर जू नहीं रेंगता। जो राज्यों में अलग अलग चुनी हुई सरकारें हैं, वो सरकारें अपने संवैधानिक अधिकारों के तहत कार्य कर सकें, उनकी भी इजाजत नहीं है। कल दिल्ली के अंदर जिस तरह से प्रस्तुत होने वाले बजट के पहले जो कुछ हुआ, जिस तरह से रोकने की कोशिश हुई, शायद ये भारत के इतिहास में पहली बार है, उसका इंतहा है। जिस तरह की परिस्थितियां पूरे देश में बनी है, उन परिस्थितियों को देखते हुए कल जंतर मंतर से सभा के माध्यम से आम आदमी पार्टी पूरे देश के अंदर मोदी हटाओ देश बचाओ के नारे के साथ आगे बढ़ने जा रही है। उस सभा में आम आदमी पार्टी के सभी विधायक, सांसद, कार्यकर्ता, हमारे राष्ट्रीय पदाधिकारी सम्मिलित होंगे। उस सभा को शहीद आजम भगत सिंह, राजगुरु सुखदेव को याद करते हुए दिल्ली के मुख्यमंत्री और आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक श्री Arvind kejriwal जी और पंजाब के मुख्यमंत्री श्री भगवंत मान जी उस सभा को संबोधित करेंगे। आज आप सुबह से खबरों में देख रहे हैं मोदी हटाओ देश बचाओ का नारा दिल्ली के सड़कों पर, दिल्ली के अलग अलग इलाकों में दीवालों पर देखा गया। एक नारे से इतनी बेचैनी। ये वही माननीय प्रधानमंत्री जी हैं इस देश के अंदर 74 में छात्र आंदोलन के बाद जब इमरजेंसी की सिचुएशन बनी थी, लागू हुई थी, तो ये भी उसमें शामिल थे जब इंदिरा हटाओ और देश बचाओ का नारा लगा था, पूरे देश के अंदर अभियान चला था, तब वो लोकतंत्र की लड़ाई थी और आज उसी नारे से आपको डर लगने लगा। मैं आपको पोस्टर दिखाना चाहता हूं। ये पोस्टर है जिस पर 100 से ज्यादा कह रहे हैं कि एफआईआर, अखबारों की मीडिया की रिपोर्ट के अनुसार 100 से ज्यादा एफआईआर दर्ज कर दी गई, लोगों को गिरफ्तार किया जा रहा है। लेकिन आपकी गिरफ्तारियां और आपके एफआईआर और पुलिस के दम पे अब आवाज ये दब नहीं सकती है, क्योंकि पूरे देश को एक बात समझ में आ रही है कि इस देश के अंदर लोगों ने जिन वादों के अनुसार आपको चुना, लोगों का शायद ये भ्रम था कि देश के अंदर नरेंद्र मोदी जी की सरकार आने के बाद बेरोजगारी खत्म होगी, नहीं हुई, नौजवान बेरोजगार घूम रहा है। देश के अंदर महंगाई खत्म हो गई, नहीं खत्म हुई, बढ़ गई महंगाई। देश के अंदर किसान अभी रामलीला मैदान में दोबारा आया, इतने बड़े आंदोलन के बाद आपने जो वादा किया वो धोखा मिला उसको। एमएसपी को लेकर के कल भी वो लड़ रहा था और आज भी वो लड़ने को मजबूर है। इस देश के अंदर मजदूरों के जो भी अधिकार थे उन सारे कानूनों को समेट करके आपने 4 कानून में उनको बांध दिया।
हर तरफ सरकार फेल है। और जब सरकार फेल है तो उसका समाधान निकालने की जगह लोगों को लगता था कि शायद इस देश के अंदर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बनेंगे तो देश की शिक्षा व्यवस्था के हालात बदलेंगे, और वो संभव है। दिल्ली के अंदर अगर बदल सकते हैं तो देश में बदल सकते थे। स्वास्थ्य के हालत अगर दिल्ली में बदल सकते हैं तो देश के अंदर बदल सकते थे। दिल्ली के अंदर अगर मिनिमम वेज बढ़ सकते हैं तो देश के अंदर भी बढ़ सकते थे। और इन सारा करने के बाद भारतीय अर्थव्यवस्था पीछे जा रही है और दिल्ली ये सारा सुविधा देने के बाद भी बजट आगे जा रहा है। तो पूरे देश के अंदर निराशा है। और ऐसे में अगर देश के प्रधानमंत्री को लगता है कि अगर कोई आवाज न उठे इसलिए विपक्ष की आवाज को ही खत्म कर दो, पूरे देश के अंदर चौतरफा हर तरह से लोकतांत्रिक आवाज के दमन की प्रक्रिया चल रही है। ऐसे में एक 100 बार नहीं 1000 FIR आप करवा लीजिए। कल से जंतर मंतर पे मोदी हटाओ देश बचाओ का नारा गूंजेगा और ये पूरे देश में जाएगा। आपको जितनी FIR करानी है, जितने आपके मुकदमे करने हैं, जितनी गिरफ्तारी करना है, आप करवा लीजिए। लेकिन अब देश आपकी तानाशाही को बर्दाश्त करने को तैयार नहीं है। अब सारी हदें पार हो चुकी हैं। अब कोई उम्मीद नहीं बची है कि आप सुधार करेंगे। कुछ घटनाएं होती हैं, लोगों को लगता है शायद एक्सीडेंटल हो गई, चलो भूल चूक में हो गई, आगे ठीक हो जाएगी। लेकिन अब सिलसिलेवार तरीके से जिस तरह से सभी संस्थाओं पर चौतरफा हमला हो रहा है, उन्हें खत्म करने की कोशिश हो रही है, लोगों के मन में एक दहशत पैदा करने की कोशिश हो रही है कि जो बोलेगा वो जेल जाएगा। ऐसे में अब देश के सामने एक ही समाधान है कि अगर स्वतंत्रता सेनानियों की विरासत को बचाना है, देश के संविधान को बचाना है, देश के लोकतंत्र को बचाना है, देश की संस्थाओं को बचाना है, देश को तरक्की के रास्ते पर ले जाना है, तो एक ही रास्ता है, मोदी हटाओ देश बचाओ। और इसी नारे के साथ कल आम आदमी पार्टी अपने अभियान की शुरुआत करेगी और जो मिशन 2024 तक जाएगा। Thank you. कोई क्वेश्चन हो तो ले।
सर, आपने कहा 100 FIR किए गए, पुलिस की तरफ से कहा गया कि 37 FIR सिर्फ 21 पोस्टर के मामले में किए गए, बाकी अलग अलग पोस्टर्स का मामला है।
मैंने बताया कि मीडिया रिपोर्ट के अनुसार मैंने कहा कि 100 FIR की बात आई है, मैंने वही आपको बताया।
सर, क्या आपने विपक्ष के अन्य दलों को भी?
तो ये आपके लोकसभा का स्लोगन है? Is this your Slogan for Lok Sabha election?
जी
सर, क्या आपने विपक्ष के अन्य दलों को भी इनवाइट किया इसके लिए, क्योंकि आप लगातार एक मुख्यमंत्रियों से मिल रहे हैं, नेताओं से मिल रहे हैं, तो क्या उनको इनवाइट किया सभा के लिए?
नहीं, कल आम आदमी पार्टी की सभा है और इसमें आम आदमी पार्टी के लीडर्स, आम आदमी के मुख्यमंत्री इसमें शिरकत करेंगे और ये सिलसिला कारवां आगे बढ़ेगा तो और लोगों के साथ भी संवाद होगा।
ये आंदोलन कल एक दिन का रहेगा या आगे भी इसमें?
नहीं, आंदोलन नहीं है, ये सभा है, ये मुहिम है।
कब तक है? एक दिन का है जंतर मंतर?
कल एक दिन की सभा है।
आप अगर विपक्षियों दलों को नहीं बुलाएंगे, उनके साथ हाथ नहीं जोड़ेंगे, तो ये आगे कैसे जाएगा?
नहीं, जैसा मैंने कहा कि कल आम आदमी पार्टी सभा करके इस अभियान को दिल्ली से शुरू कर रही है। ये सिलसिला और संवाद आगे अलग अलग राज्यों के साथ जारी रहेगा।
लेकिन सर इसमें सवाल ये उठ रहा है, जैसे हमने हाल में देखा था बीआरएस ने प्रोग्राम किया तो पूरा अपोजिशन एक साथ दिखा था, पार्लियामेंट सेशन में है, आप लोग लगातार अपोजिशन पार्टी से बात करते रहे, तो इस बड़े स्टेज पे अपोजिशन मिसिंग होगा तो क्या Strategy?
Not missing. Aam Aadmi party एक पार्टी है और उस पार्टी अपने मिशन को लेकर के दिल्ली के अंदर आगे बढ़ रही है। हर राज्य के अंदर अलग अलग पार्टियां अपने तरह से अपने अभियान को लेकर आगे बढ़ रही हैं और ये आम आदमी पार्टी कल से अपना अभियान शुरू कर रही है। आगे अन्य पार्टियों के साथ जैसे संवाद चल रहा है जारी रहेगा।
आपने कहा कि देशव्यापी होगा तो कल दूसरे राज्यों में भी ऐसी आम आदमी पार्टी के लोग करेंगे या
कल दूसरे राज्यों के भी कार्यकर्ता उसमें शिरकत करेंगे।
अच्छा दिल्ली करेंगे? ये देश भर के कार्यकर्ता यहाँ दिल्ली पहुंचने वाले हैं।
देश भर के भी जो प्रमुख कार्यकर्ता है वो आएंगे, शामिल होंगे।
सर, बीपीआरडी डाटा इकट्ठा कर रहा है छोटी प्रेसों का भी। मौजपुर में भी लोगों को फोन आए हैं, देहरादून में भी आए हैं, मुझे भी फोन आया है कि आप बताइए कहाँ प्रेस है आपकी, फोन नंबर दीजिए, मालिक का नाम दीजिए। तो इससे लोग डर रहे हैं, परेशान हो रहे हैं, उनके लिए भी कुछ बोलिए।
नहीं, मैंने तो कहा कि ये तो देखो जो अघोषित इमरजेंसी है वो सारे लक्षण उसी के हैं कि कोई बोल ना दे कुछ। भाई इस दिल्ली के अंदर ये प्रेस को डराने की कोशिश हो रही है कि उनके इशारे के बगैर कुछ छप नहीं सकता।
वीकली अखबारों को भी फोन आ रहे हैं सर।
वो हर जगह आ रहे हैं, वीकली अखबारों को आ रहे हैं, यूट्यूब चैनल्स को आ रहे हैं, सोशल मीडिया को आ रहे हैं। हर तरह से चीजों को अघोषित तौर पर कंट्रोल करने की कोशिश हो रही है। दिल्ली के अंदर आप अगर आज की तारीख में दिल्ली की सड़कों पर घूमेंगे तो हजारों पोस्टर भारतीय जनता पार्टी ने लगाए हुए हैं, मुख्यमंत्री जी के खिलाफ लगाए हुए हैं, हमारे शिक्षा मंत्री के खिलाफ लगाए हुए हजारों पोस्टर हैं। एक भी एफआईआर नहीं हुई, ना प्रेस एक्ट काम किया, ना तो डिफेंस एक्ट काम किया। तो ये जो एक तरफा एजेंसियों को उपयोग करना, आवाज को बंद करने का, अब इस देश के सामने समाधान एक ही है कि अगर मोदी जी को हटाया नहीं जाता है तो अब इस देश के लोकतंत्र और संविधान को नहीं बचाया जा सकता। अगर वो दोबारा जीत करके आते हैं तो शायद अभी डर डर करके पीछे से हमला हो रहा है, कल सरेआम वो मंजर इस देश को देखना पड़ेगा जिसकी हम किसी भी तरह से उम्मीद नहीं करते हैं।
सर, आपने कहा कि ये आंदोलन नहीं पर सभा है, लेकिन आम आदमी पार्टी का सभा और आंदोलन जो जंतर मंतर में होता है उनमें फर्क क्या है?
नहीं, जैसे मैंने कहा कि it's not a protest, किसी के खिलाफ प्रोटेस्ट नहीं है। ये एक मुहिम है जो कल से आम आदमी पार्टी शुरू कर रही है और देश भर में लेकर जाएगी, लोगों को इसके लिए तैयार करेगी।
राय साहब,
सर, manish sisodia को आज पेश किया गया था एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट वाले मामले में, अब उनको जेसी में भेज दिया गया है, तो आपको लगता है अब थोड़ा रिलीफ मिल रहा है इस पूरे मामले में धीरे धीरे?
देखिए, ऐसा है कि हम हर तरह से हर प्रक्रिया का सामना करने के लिए और उनके हर तरह के षड्यंत्र का मुकाबला करने के लिए तैयार हैं। वो क्या करेंगे अभी ये कुछ कहना मुश्किल है। तो कल जिस दिन पिछली बार CBI की सारी जांच पूरी हुई थी, उसके बाद ED सामने आ गई, तो अभी वो कल क्या करेंगे? पिछली बार सत्येंद्र जैन के मामले में जब जज बदलवा दिया उन्होंने, कोर्ट ही बदल दी, तो वो उनके पास जो भी संविधान द्वारा प्रदत्त अधिकार हैं उन सबका वो व्यक्तिगत तौर पर दुरुपयोग कर रहे हैं। तो हम हर तरह के चीजों से मुकाबला करने को तैयार हैं और जो जो प्रक्रिया होगी हम उसका सामना करेंगे और उसके सामने हम लड़ेंगे।
दिल्ली पुलिस को इसी पोस्टर से ऑब्जेक्शन है जो लिखा हुआ है उसी को लेकर के, और उसमें आप लोगों ने लिखा नहीं है किसने पोस्टर छपवाया, प्रिंटिंग प्रेस कहाँ है, ये वो चीज को लेकर के उन्होंने सेक्शंस डाले हैं। कल आप लोग जब इसी पोस्टर को लेकर प्रोटेस्ट करेंगे तो दिल्ली पुलिस हो सकता है एक्शन ले, तो आप लोग तैयार हैं?
हम हर तरह के तैयार हैं। कल सारे लोगों को गिरफ्तार कर लेगी वहां से।
गुजरात के विधायक आ रहे हैं इसमें आपके आम आदमी पार्टी गुजरात के विधायक जो हैं आपके आम आदमी पार्टी।
जी, इस कार्यक्रम के लिए जो भी प्रमुख कार्यकर्ता हैं देश भर से, उन सबको इनवाइट किया गया है, तो काफी जगह से लोग आएंगे।
सर, आपने इसे लोकसभा का स्लोगन बताया, तो लोकसभा का पूरा आप लोगों का कैंपेन इसी पे निर्भर आधारित होगा जो भी
सबसे प्रमुख कैंपेन तो इसी पर होगा, सबसे प्रमुख कैंपेन केंद्रीय नारा यही होगा। शुक्रिया।
पोस्टर
लिखा हुआ है।